Hello everyone, welcome to Abhipedia powered by Abhimanyu IAS। और UPSC CSAT के आज के क्लास के अंदर हम डिस्कस करेंगे काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक जो कि क्या है, find unit and tens place digit. Yes, आपको अगर आपने पेपर दिया है या फिर प्रीवियस ईयर का पेपर आपने चेक किया है तो आपने देखा होगा कि हर बार क्वेश्चन आ जाता है कि UNIT DIGIT फाइंड आउट करो, tens place digit find out करो या लास्ट की टू डिजिट्स फाइंड आउट करो। कई बार डायरेक्ट की बजाय क्वेश्चन ऐसे आ जाता है कि हाँ जी किसी पर्टिकुलर नंबर को हम टेन से डिवाइड करेंगे तो क्या रिमाइंडर बचेगा, हंड्रेड से डिवाइड करेंगे तो क्या रिमाइंडर बचेगा। ओके, अब हमें पता है कि जब टेन से डिवाइड करेंगे तो रिमाइंडर क्या बचता है, जो यूनिट प्लेस पे हमारे पास नंबर होता है वही रिमाइंडर बचता है। दैट मीन्स कि क्या फाइंड आउट करना है हमने, unit place digit find out करनी है। ओके, सेम वे अगर क्वेश्चन आता है कि हाँ जी हंड्रेड से डिवाइड करेंगे तो क्या रिमाइंडर बचेगा, दैट मीन्स कि अगेन क्या है कि आपको लास्ट के टू डिजिट्स फाइंड आउट करनी है। ओके, क्लियर। तो आज हम ये सभी डिस्कस करने वाले हैं, तो काफी इंपॉर्टेंट है CSAT पॉइंट ऑफ व्यू से आज की क्लास। आप CSAT के लिए कोई भी पेपर दे रहे हो, UPSC CSAT दे रहे हो, इवन आप स्टेट सिविल सर्विसेज के एग्जाम के लिए प्रिपेयर कर रहे हो तो भी ये इंपॉर्टेंट टॉपिक है। ओके, तो पहले कंसेप्ट डिस्कस करेंगे। अभी आजकल आप मैं जो इंपॉर्टेंट कंसेप्ट्स हैं उनके ऊपर क्लासेस ले रही हूँ मैं, सो that कि अभी हमारे पास टाइम है, अभी हम कंसेप्ट क्लियर कर सकते हैं। ओके, तो अभी हम उसके ऊपर क्लासेस ले रहे हैं। तो हर एक इंपॉर्टेंट कंसेप्ट, वो कंसेप्ट जिस पे एग्जाम के अंदर डेफिनेटली क्वेश्चन आता है, वो सभी हम डिस्कस कर रहे हैं। ओके, तो Number System के अंदर से यूनिट प्लेस डिजिट का काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक है और ये हम आज डिस्कस करेंगे। तो जल्दी से वीडियो को शेयर कर देंगे अपने फ्रेंड्स के साथ में। यस, जल्दी से वीडियो को शेयर कर देंगे सभी। स्टार्ट कर रहे हैं, देखिए। यस, आप यूनिट प्लेस डिजिट के अंदर दो तरह से क्वेश्चन आते हैं, दो तरह से क्वेश्चन आते हैं। कैसे? आपके पास में पूरे का पूरा एक एक्सप्रेशन गिवन है, ठीक है, यस, एक्सप्रेशन आपके पास में गिवन है और आपको क्या फाइंड आउट करना है, unit place digit find out करना है। ओके, जब भी इस तरह से एक्सप्रेशन गिवन है दैट मीन्स कि काफी ज्यादा इजी क्वेश्चन है आपका, फ्रैक्शन ऑफ सेकंड्स के अंदर आप इसको सॉल्व कर लोगे। करना क्या है इस तरह के क्वेश्चन के अंदर, अब एक तो ये हो गया कि सबको मल्टीप्लाई करो फिर चेक करो कि यूनिट प्लेस पे क्या आएगा, ऐसा नहीं करना, ठीक है। ये तो आई थिंक सभी को पता है कैसे करेंगे हम इसको। देखो यूनिट यूनिट प्लेस को मल्टीप्लाई करेंगे। देखो अब अगर मान लो मैं इसको इसके साथ में मल्टीप्लाई करती हूँ, क्या आएगा आपके पास में, यूनिट प्लेस को जब मैं मल्टीप्लाई करती हूँ दिस विल बी थर्टी सिक्स, क्लियर। अब थर्टी सिक्स को मत लो आप, सिर्फ UNIT DIGIT को लो, क्या आ गया हमारे पास सिक्स, UNIT DIGIT पे क्या आ गया हमारे पास सिक्स, ठीक है। अब इस सिक्स को यूनिट प्लेस पे क्या है उसी से मल्टीप्लाई करेंगे, क्या आ गया सिक्स। ओके, फिर इसको यूनिट प्लेस पे जो नंबर है उसी से मल्टीप्लाई करेंगे, क्या आएगा फोर्टी टू, दैट मीन्स कि यूनिट प्लेस पे क्या आ गया हमारे पास two, so answer will be two, very easy. अब ये भी जरूरी नहीं है कि हाँ जी इधर जाना है आपको, तो ऐसा भी कर सकते हो। पहले इसको इसके साथ में मल्टीप्लाई किया, क्या आ गया सेवन, ठीक है। अब सेवन को नाइन से मल्टीप्लाई किया हमने, नौ सात तिरेट, क्या आ गया थ्री, देन थ्री को फोर के साथ में किया टू।
क्लियर? क्या करना है हमने, सिर्फ UNIT DIGIT को उठाना है और उसको मल्टीप्लाई करना है। पॉइंट इज क्लियर? बताओ कोई भी इसके अंदर माइनर सा डाउट हो, इस तरह का क्वेश्चन आएगा, कर लेंगे बिल्कुल। चलो हाँ जी, नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट अगेन एक एक्सप्रेशन गिवन है आपके पास में। अभी मैंने मेथड बताया आपको, ऐसे हम करेंगे, बट एक छोटा सा और भी पॉइंट हमने ध्यान रखना है कि अगर मेरे नंबर्स के अंदर, मेरे नंबर्स के अंदर यूनिट प्लेस पे जीरो आ जाता है, अगर मेरे नंबर के अंदर यूनिट प्लेस में किसी भी एक सिंगल नंबर में जीरो है, इन दैट केस अपना आंसर क्या होगा, जीरो होगा। ठीक है, अब यहाँ पे तो जीरो किसी में भी नहीं है, ठीक है, बट ये पॉइंट ध्यान रखना, ऐसा भी क्वेश्चन आ जाता है एग्जाम के अंदर। ओके, दूसरा पॉइंट हमारे पास में क्या है कि हाँ जी, हमने यहाँ पे देखा कि मेरे यूनिट प्लेस पे टू आ रहा है और यहाँ पे मेरे पास में एक नंबर के अंदर यूनिट प्लेस पे फाइव आ रहा है। दैट मीन्स कि क्या हो गया, five into two ten, means unit place पे क्या आ गया, जीरो। अब आपको बाकी को चेक करने की जरूरत नहीं है, डायरेक्टली आंसर करो आप जीरो। ओके, यस, डायरेक्टली आंसर करोगे आप जीरो। कोई डाउट किसी को? हाँ जी बताइए। डन। नेक्स्ट देखिए, अब एक तो ये तो हो गया कि हमारे पास डायरेक्ट, डायरेक्टली डाटा गिवन था, ठीक है। दूसरा क्या डाटा आता है, इंडेक्स की फॉर्म में डाटा आ जाता है आपके पास में, लाइक दिस, ठीक है। आपके पास एक बिगर सा एक्सप्रेशन होता है और उसकी पावर भी बिगर सी गिवन होती है, ठीक है, और कहते हैं कि बताओ यूनिट प्लेस, प्लेस पे क्या आएगा, ठीक है। अब उस केस में हमें लगता है कि यार ये तो बड़ा मुश्किल से आ गया, बट ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं है, बिल्कुल भी ऐसा नहीं सोचना आप लोगों ने। अब देखो, इसके लिए भी हमने थोड़ा सा समझ के चलना है, पहले हम इसका कंसेप्ट समझेंगे। देखो अब यहाँ पे जो नंबर है इसकी यूनिट प्लेस चेक करोगे आप सभी। यूनिट प्लेस की मैं बात करें two seven three one zero four कुछ भी आ सकता है आपके पास, ठीक है। तो अब यहाँ पे मैंने जीरो से लेकर नाइन तक सारे के सारे डिजिट्स मेंशन कर दिए कि यूनिट प्लेस पे आपके पास कोई भी नंबर हो सकता है। मीन्स मेरे पास में अगर कोई एक्सप्रेशन है लाइक दिस, ओके, अब मुझे ये फाइंड आउट करना और इसकी यूनिट प्लेस पे क्या आएगा वो मैंने फाइंड आउट करना है। तो देखिए क्या चेक करना है आपने, ज़्यादा कुछ नहीं चेक करना, सिर्फ यूनिट चेक करो। UNIT DIGIT पे यहाँ पे क्या है आपके पास टू है, या फिर यहाँ पे आपके पास वन है, या फिर यहाँ पे आपके पास फोर है, नाइन है। मीन्स जीरो टू नाइन कोई भी वैल्यू हो सकती है, जीरो टू नाइन कोई भी वैल्यू हो सकती है। तो ध्यान रखिएगा कि अगर मान लीजिए मेरा यहाँ पे यूनिट प्लेस पे आ रहा है जीरो, ठीक है, जब भी मेरे पास यूनिट प्लेस पे जीरो आ रहा है तो आंसर क्या आएगा, जीरो ही आंसर आएगा। क्लियर? अगर जीरो है तो जीरो आएगा, कुछ नहीं सोचना चाहिए, कितना भी बड़ा आपके पास में एक्सप्रेशन गिवन है, पावर जितनी मर्जी है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ओके, अब अगर आपके पास में वैल्यू आ जाती है वन, अगर वैल्यू आ जाती है आपके पास वन, तो उस केस में अपने पास में आंसर क्या आएगा बेटा, वन आंसर आएगा।
हाँ जी, क्लियर है सभी एस्पिरेंट्स को? यस। अगर वन है तो क्या आएगा, वन आंसर आएगा। डन। सेम वे अगर आपके पास में वैल्यू आ जाती है फाइव, यस, क्या वैल्यू आ जाती है फाइव, तो भी अगेन ध्यान रखिएगा क्या आएगा फाइव, क्योंकि फाइव की पावर आप जितनी मर्जी कर लीजिए क्या आएगा फाइव आएगा। फाइव वन जा फाइव, फिर UNIT DIGIT पे फाइव, देन फाइव टू जा ट्वेंटी फाइव, देन UNIT DIGIT पे फाइव, हमेशा क्या रहेगा फाइव ही आएगा। ओके, सेम वे अगर आपके पास में UNIT DIGIT पे आपको मिल जाता है सिक्स, क्या मिल जाता है सिक्स, तो भी आपका क्या आएगा सिक्स आंसर आएगा। बिल्कुल क्लियर? हाँ जी, यहाँ तक किसी को कोई भी डाउट हो इस कंसेप्ट के अंदर। अब हमारे पास में कुछ और नंबर्स हैं, अब उनको चेक करते हैं। अब मैं कहती हूँ कि अगर मेरी UNIT DIGIT पे क्या आ गया फोर आ गया, क्या आ गया फोर आ गया। अब क्या आएगा, अब देखो फोर रेज टू पावर अगर हम वन देखते हैं तो क्या आता है फोर। अगर मैं फोर रेज टू पावर टू करती हूँ देन क्या आएगा फोर फोर जो सिक्सटीन, सिर्फ UNIT DIGIT चेक करो, सिक्सटीन का सिक्स। ओके, अब अगर मैं four raise to power three करती हूँ तो सिक्स को फोर से मल्टीप्लाई किया, अगेन UNIT DIGIT पे क्या आ गया फोर आ गया, सिक्सटी फोर आता है ना four raise to power three. Clear? सिर्फ क्या आ रहा है फोर। तो यहाँ से हमने देखा कि अगर मेरी पावर, अगर यहाँ से हमारे पास में जो पावर है वो क्या है ओड है, अगर पावर ओड है तो जो नंबर है, जो नंबर है वही आएगा, दैट मीन्स कि यूनिट प्लेस का क्या आंसर आएगा फोर। ओके, अगर हमारे पास में पावर क्या है इवन है, इवन है दैट मीन्स कि फोर आ गया, या फोर रेज टू पावर फोर आ गया, या फोर रेज टू पावर यहाँ पे जैसे है नाइन थ्री एट फोर आ गया। क्लियर? अगर इवन है देन यूनिट प्लेस पे क्या आएगा आपके पास में सिक्स आएगा। हाँ जी बताओ, कोई डाउट? क्लियर? तो अब जल्दी से इसका आंसर बताओ, इसका आंसर क्या आएगा four raise to three eight nine four raise to power nine three eight four. हमने सिर्फ पावर को चेक करना है, यस, हमने सिर्फ पावर को चेक करना है। तो यहाँ पे हमारे पास पावर क्या है नाइन थ्री एट फोर, इवन है ओड है, हाँ जी इवन है, इवन है, दैट मीन्स कि क्या आएगा सिक्स आंसर आ जाएगा। ओके यस, अगर यहीं पे हमारे पास में हो जाता यस थ्री, देन आंसर क्या आता आपके पास में फोर। डन। मीन्स कि आपके पास में अगर ओड पावर आ रही है तो जो नंबर है आपका यूनिट प्लेस पे वही रहेगा। अगर इवन पावर आ रही है तो उसकी पावर सेकंड टू करके देख लोगे आप, जो भी आपका यूनिट प्लेस पे है, दैट मीन्स कि सिक्स आएगा। ओके, अब हम बात करते हैं यस नेक्स्ट नंबर की। फोर हो गया आपके पास, हाँ जी फोर डिस्कस कर लिया। अब हम करते हैं बात नाइन की बेटा, ठीक है। अब अगर मेरे पास में यूनिट प्लेस पे नंबर आ रहा है क्या नाइन, और हाँ यहाँ पे देखो, अगर मैं बात करूँ nine raise to power one, क्या आएगा? Nine. Nine raise to power two, eighty one, सिर्फ UNIT DIGIT देखो क्या आएगा? वन, ठीक है। नाइन रेज टू पावर थ्री, सिर्फ UNIT DIGIT को चेक करो कितना आएगा? Nine. Nine raise to power four, फिर UNIT DIGIT को चेक करो one. Means what? Again we can conclude that if power is even, if power is even, then unit place digit will be 1. If power is odd, then unit place digit is 9. Clear? Yes. क्या बताया मैंने आपको? अगर इवन पावर है तो क्या आएगा आपके पास आंसर? 1. ओके, ओड पावर है तो हमारे पास में आंसर क्या आ जाएगा? 9. डन। अब यहाँ पे बताओ नाइन रेज टू पावर, यहाँ पे क्या है? Three eight nine nine raise to power nine three eight three. Yes, nine three eight three is a odd digit. Yes, odd number है, यूनिट प्लेस के ऊपर क्या है? ओड नंबर है। ओड नंबर है, दैट मीन्स व्हाट कि क्या आएगा आपके पास आंसर? 9 आ जाएगा। डन। हाँ जी, कोई इसके अंदर डाउट किसी को? क्लियर है बिल्कुल? नेक्स्ट देखिए तो फिर अब जल्दी जल्दी से हम इनका आंसर करते हैं। हाँ जी देखो, यूनिट प्लेस पे क्या है? Six, five seven six raise to power one one five one. Yes, unit place पे 6 है, क्या आंसर आएगा आपके पास? 6। यूनिट प्लेस पे 5 है, पावर को चेक करने की जरूरत ही नहीं है, आंसर क्या आएगा? 5। यूनिट प्लेस पे 1 है, answer will be 1। Unit place पे 0 है, answer will be 0। Unit place पे 4 है, अब पावर को चेक करना है। यस, अब पावर को चेक करना है। क्या चेक करना है आपने कि पावर इवन है या ओड है। ओके, अगर इवन है देन 6 आएगा आंसर, ओड है तो 4 आएगा। ओके, तो यहाँ पे पावर क्या है? यस, हमारे पास इवन है। कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं कि हमने 6 याद रखना है, 4 याद रखना है। आप पावर, अ, क्या करोगे, 4 रेज टू पावर 2 करके देख लोगे सिर्फ, ठीक है। तो 16 आता है, 16 आता है, दैट मीन्स कि 6 आएगा। ओके, अब यहाँ पे 9 रेज टू पावर क्या है? 140, 140, पावर चेक करनी पड़ेगी इवन है या ओड है। क्या है? इवन है, इवन है, दैट मीन्स कि क्या आएगा आपके पास में? 1 आएगा। क्लियर? हाँ जी, कोई डाउट यहाँ तक? चलो फिर नेक्स्ट बढ़ते हैं आगे। अब देखो 1 0 1 4 5 6 9 मैंने अभी डिस्कस कर लिए। अब हमारे पास में कुछ नंबर्स और रह गए, क्या? 2 3 7 8, ठीक है। अब 2 3 7 8 के अंदर थोड़ा सा आपका ट्रिक यूज करनी है, आपने थोड़ा सा समझना है। हाँ जी, कंसंट्रेशन के साथ में चेक करेंगे। अब देखो जो भी मैं समझा रही हूँ सभी ने फुल कंसंट्रेशन के साथ में सीखना है। ओके, यस। अगर हम बात करें 2 की, तो 2 रेज टू पावर 1 कितना है? 2। 2 raise to power 2, this is 4। 2 raise to power 3 8, 2 raise to power 4 सिक्सटीन। अगर यूनिट प्लेस चेक करें, सिर्फ सिक्स को चेक करेंगे, ठीक है। Two raise to power five thirty two, unit place is two. अब यहाँ पे आप चेक कर सकते हो कि फोर तक हमारे पास में वैल्यू क्या हो रही थी, यूनिट प्लेस की चेंज हो रही थी, है ना, यूनिट प्लेस की वैल्यू चेंज हो रही थी आपके पास में, कब तक, फोर तक। बट जैसे ही मैं फाइव पे आई मेरा रिपीटिशन शुरू हो गया। ओके, दैट मीन्स व्हाट कि फोर तक अगर मेरे पास में जो पावर है, पावर मेरी जब तक फोर की मल्टीपल है तब तक मेरे पास में यूनिट प्लेस डिजिट क्या रहेगी, हाँ जी यूनिट प्लेस डिजिट क्या रहेगी हमारे पास में, टू रहेगी। मीन्स अगर मेरे पास में कोई भी नंबर गिवन है like three forty two, raise to power है फोर, दैट मीन्स कि आंसर क्या आ गया, सिक्स। ओके, अगर यहीं पे मैं करती हूँ two raise to power twenty four, twenty four that means कि this is power is multiple of four, four की मल्टीपल है फोर, अगर पावर एट है देन अगेन आंसर सिक्स होगा, अगर पावर अपने पास सिक्सटीन है तो भी आंसर सिक्स होगा, ट्वेंटी फोर है तो भी हमारे पास सिक्स होगा। क्यों? क्योंकि because this is multiple of four. Okay clear. अब यहीं अगर हमारे पास में वैल्यू आ जाती है क्या, यस एट टू फोर, एट टू फोर। अब देखो again this is multiple of four, that means कि आंसर क्या आ जाएगा आपके पास, सिक्स आ जाएगा। पॉइंट इज क्लियर। पर एक बात है कि हर बार तो नहीं आएगा ऐसा, यहाँ पे हमारे पास में पावर ऐसा भी तो हो सकता है, इसी नंबर की जो पावर है वो मेरे पास में क्या आ गई, ये आ गई। अब क्या करूं मैं, पॉइंट आ रहा है कि अब क्या करूं, अब क्या करेंगे, पहले इसको मल्टीपल में कन्वर्ट कर लो और क्या करेंगे, this is eight twenty four plus one, इसको ऐसे लिख सकते हैं, इसको ऐसे लिख सकते हैं, ठीक है। तो अब देखिए यहाँ पे चेक करेंगे, अगर एट ट्वेंटी फोर है, एट ट्वेंटी फोर इसको हम ऐसे भी तो लिख सकते हैं, three eighty four raise to power eight twenty four into three eighty two raise to power one, और ये हमें पता है ये क्या होगी, yes this will be six. Okay, and two raise to power one, two raise to power one मुझे पता है कितना है, टू, दैट मीन्स कि कितना करेंगे हम, मल्टीप्लाई बाई इसके यूनिट प्लेस क्या आएगा, टू, दैट मीन्स कितना हो गया हमारे पास, यस ट्वेल्व, ट्वेल्व हो गया, तो हमारे पास आंसर क्या आ जाएगा बेटा, टू आ जाएगा। बताओ इसके अंदर किसी को कोई भी माइनर सा डाउट आ रहा हो, हाँ जी कोई भी डाउट इसके अंदर, बिल्कुल क्लियर है, हाँ जी। नेक्स्ट देखिए, अब इसी तरह से अगर हम बात करते हैं किसकी, यस थ्री की, हाँ जी थ्री पे आते हैं। देखिए three raise to power one three, three raise to power two nine, three raise to power three twenty seven, three raise to power four eighty one, three raise to power five two forty three.
क्लियर? अब यहाँ पे अगेन आपने देखा क्या कि यहाँ पे क्या था आपके पास में, यस, जो वैल्यूज हैं ये आ गया आपके पास थ्री, पावर टू है तो नाइन, यूनिट प्लेस पे सेवन वन, बट जैसे मैंने देखा फाइव हो गया, मीन्स फोर के बाद क्या आ गया हमारे पास में, रिपीट हो रहा है number. Clear? Again same method use करेंगे। अगर आपकी पावर मल्टीपल है किसकी, फोर की, तो आपके पास आंसर क्या आएगा, यूनिट प्लेस पे सिक्स आएगा। क्या आएगा यूनिट प्लेस पे हमारे पास, सिक्स आएगा। फॉर एग्जाम्पल मेरे पास में यहाँ पे नंबर है, कोई भी नंबर उठा लेते हैं हम, यस, कोई भी नंबर ले लो आप, हाँ नाइन नहीं लेना हमने, जिसकी यूनिट प्लेस हमने चेक करनी है थ्री आनी चाहिए ना, थ्री ले लेते हैं हम, ठीक है। अब यहाँ पे पावर की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे हम कोई भी पावर ले लेते हैं, ओके। आप चेक करो, this power is multiple of four, multiple of four है, दैट मीन्स कि यूनिट प्लेस पे क्या आएगा, multiple of four, that means one, okay. But यहाँ पे ऐसा नहीं है कि मल्टीपल ऑफ थ्री है तो सेवन ले लोगे, नहीं, मैं फोर के बाद ही क्यों कर रही हूँ, बिकॉज रिपीटिशन शुरू हो रही है आफ्टर फोर, ओके। रिपीटिशन कब शुरू हो रही है, आफ्टर फोर रिपीटिशन शुरू हो रही है, ओके, यस। तो यहाँ पे अगर अपने पास में वैल्यू आ जाती है बेटा, इसकी बजाय नंबर हो जाता है आपके पास में क्या, फिफ्टी, फिर क्या करोगे, यस, उस केस में क्या करेंगे, या इसको हम कन्वर्ट करेंगे किसके अंदर। अब ये कन्वर्जन जो है आपको लिखने की जरूरत नहीं है, इसको आप डायरेक्टली, अ, माइंड में कर सकते हो, ठीक है। हाँ जी, अब इसके अगर मैं बात करूँ तो क्या आएगा, one, three raise to power two, three raise to power की यूनिट प्लेस पे क्या आ रहा है, नाइन, दैट मीन्स कि answer will be nine, okay. Same way करेंगे हम सेवन का, अगर आप लेते हो सेवन, हाँ जी, सेवन की अगर हम बात करें तो सेवन पे भी देखिए, seven raise to power one is equal to seven, seven raise to power two, सात सात उनचास, नाइन आ गया, सेवन रेज टू पावर थ्री, सिर्फ UNIT DIGIT को आप यूज करो, जरूरत नहीं है पूरे का पूरा करने की, ठीक है। हाँ जी, पूरा मत लिखो, सिर्फ यूनिट प्लेस को यूज करो, हाँ, सिर्फ यहाँ पे हम लिख सकते हैं यस थ्री, ओके। सेवन से मल्टीप्लाई करो, सिर्फ यूनिट प्लेस को कंफ्यूज नहीं होना, पूरा का करने की जरूरत नहीं है। फिर इसको सेवन से करेंगे, क्या आ गया वन, फिर इसको सेवन से करेंगे, सेवन रेज टू पावर फाइव, क्या आ गया सेवन। अगेन हमने यहाँ पे देखा कि फोर तक मेरे पास में जो यूनिट प्लेस डिजिट थी वो क्या हो रही है, चेंज हो रही है, सेवन नाइन थ्री वन, बट उसके बाद में रिपीट हो रही है, ठीक है। दैट मीन्स कि we will use the same method. अब यहाँ पे भी अगर हम देखें, मान लो यही सेम क्वेश्चन है आपके पास में, फर्क सिर्फ कहाँ पे आ रहा है आपके पास में, यहाँ पे आ रहा है, इसकी जगह पे क्या आ गया, सेवन आ गया। तो फिर क्या करेंगे, हाँ जी सेवन आ गया मान लीजिए, फिर क्या करेंगे, ये हो गया आपने सेवन लिख दिया, डन। तो अब देखो अगेन यहाँ पे सेवन, अब three eight seven raise to power four eight four, unit place पे क्या आएगा, one, fourth power, done, into seven raise to power two, unit place पे क्या है, नाइन, फोर्टी नाइन का नाइन, तो आंसर क्या आएगा हमारे पास में, नाइन। अगेन आंसर सेम है, क्लियर? कोई इसके अंदर डाउट? बिल्कुल क्लियर है। अब हम आते हैं एट पे। ओके यस, एट की अगर हम बात करें, यहाँ पे लिख लेते हैं, ठीक है, eight raise to power one is equal to eight, eight raise to power two sixty four, सिर्फ फोर ले लो, कोई जरूरत नहीं है पूरा लिखने की, ठीक है। Eight raise to power three two, eight raise to power four six, eight raise to power five क्या आ गया, एट। क्या कर रही हूँ मैं, इसको हर बार एट से मल्टीप्लाई कर रही हूँ UNIT DIGIT को सिर्फ। यस, एट को किया सिक्सटी फोर, सिक्सटी फोर मतलब सिर्फ फोर ले लो, फोर को फिर एट से किया, ठीक है, आठ चौके बत्तीस, टू ले लिया मैंने सिर्फ, ठीक है। फिर इसको एट से करेंगे, ठीक है, कितना आ गया सिक्सटीन, फिर मैंने सिक्स ले लिया, फिर इसको एट से करेंगे, दैट मीन्स अगेन फोर के बाद में हमारे पास में क्या आ रहा है, रिपीटिशन आ रहा है। फोर के बाद में क्या आ रहा है, रिपीटिशन। सिंगल DIGIT पे आपके पास UNIT DIGIT ये आ रही है, टू पे पावर पे, थ्री पे और फोर पे सिक्स। क्लियर? तो अब यहाँ पे अगेन हम कैसे करेंगे, सेम मेथड यूज करेंगे क्योंकि फोर के बाद रिपीटिशन आ रही है। हाँ जी, फोर के बाद रिपीटिशन आ रही है। तो अगर मान लो मेरे पास में यहाँ पे, यहाँ पे गिवन है बेटा एट, अब क्या आएगा, यस, अब इसको सोल्व करते हैं। यहाँ पे अगर एट है क्या करेंगे, three eight eight raise to power, हाँ जी, इसको फोर के मल्टीपल में कन्वर्ट करेंगे, फोर के मल्टीपल में कन्वर्ट करेंगे तो हमें पता है एट फोर्टी एट, फोर का मल्टीपल है, ठीक है, टू एक्स्ट्रा है, ठीक है, प्लस टू। अब हमें पता है कि फोर का मल्टीपल अगर मैं देखूं तो लास्ट UNIT DIGIT क्या आ रही है, सिक्स, ठीक है, into eight raise to power two, multiple check करो, एट रेज टू पावर टू क्या क्या करेंगे हम, यूनिट प्लेस पे चेक करेंगे, कितना आ रहा है, फोर, कितना आ गया ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर का भी ले लो आप सिर्फ four, so answer will be four. हाँ जी बताओ, कोई डाउट आ रहा हो इसके अंदर? बिल्कुल क्लियर, बिल्कुल क्लियर है, कर लेंगे अगर एग्जाम में आएगा। चलो फिर चेक करते हैं, जल्दी जल्दी करते हैं। यस, ये आपका CSAT 2021 का है जो अभी टेंथ अक्टूबर को एग्जाम हुआ था। यस, अभी एग्जाम हो गया है सीसेट का, ठीक है, टेंथ को, तो उसका क्वेश्चन है, क्या है question, if three raise to power two thousand nineteen is divided by ten then what is the remainder.
अब यहाँ पे उसने ये नहीं कहा यूनिट प्लेस बताओ, बट जब टेन से डिवाइड करेंगे तो बचता क्या है, रिमाइंडर ही तो बचता है। रिमाइंडर जो बचता है वो क्या बचती है, UNIT DIGIT बचती है। दैट मीन्स कि we have to find here UNIT DIGIT। अब अगर मैं इसका मल्टीपल की बात करूं तो ये क्या है, two raise to power, sorry three raise to power two zero one six is multiple of four, four का मल्टीपल है ये, हाँ जी फोर का मल्टीपल है, प्लस क्या आ गया हमारे पास में थ्री। क्लियर। अब थ्री का अभी हमने चेक किया, थ्री का हम क्या है कि थ्री रेज टू पावर फोर पे अगर हम जाते हैं तो यूनिट प्लेस पे क्या आता है आपके पास one, okay, and three raise to power three में क्या आता है सेवन, क्या आंसर आएगा सेवन। कंसेप्ट क्लियर है? ध्यान रखो यहाँ पे आपके पास में जो नंबर्स है अभी मैंने आपको समझाया, थोड़ा ध्यान रखना है, ज्यादा कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है। सिंपल ना, देखो टू के लिए हमेशा क्या आएगा सिक्स, ठीक है सिक्स, उसके बाद थ्री के लिए है वन, थ्री के लिए क्या आएगा वन, सेवन के लिए अगेन वन, एट के लिए सिक्स। सिर्फ दो ही नंबर याद करना है आपने। फोर्थ प्लेस पे बता रही हूँ, अगर रेज टू पावर फोर देखते हैं तो यहाँ पे यूनिट प्लेस पे आता है सिक्स वन वन सिक्स, ओके। तो डायरेक्टली आप लिखो कि हाँ जी, या करके देखने में भी कोई ज़्यादा टाइम नहीं लगता अगर कंफ्यूजन होती है तो, ओके यस। नेक्स्ट देखिए, find the unit digit of 432 raised to power 412 into 499 into raised to power 431. Again this is a previous year question, ठीक है, यूपीएससी का ही है, यूपीएससी का ही है। देखिए क्या है, 432 रेज टू पावर, अब यूनिट प्लेस पे क्या है आपके पास फोर है, सॉरी टू है, 432 रेज टू पावर है आपके पास 412। अब हमें पता है 412 is multiple of 4, 412 is multiple of 4, that means कि जो फोर्थ प्लेस पे UNIT DIGIT पे था वही आएगा। क्या था आपके पास सिक्स, क्या था यूनिट प्लेस पे six, same 499 raise to power 431। अब नाइन जब है, नाइन है तो अभी हमने किया था कि नाइन के अंदर तो टू के बाद ही रिपीटिशन हो जाती है, टू के बाद ही रिपीटिशन हो रही थी, मीन्स कि अगर इवन पावर है तो व-, क्या आएगा वन, ओड पावर है तो नाइन, तो यहाँ पे ओड पावर है क्या आ जाएगा नाइन। अब नौ छक्के क्या हो गया चौवन, चौवन के अंदर से आपने सिर्फ फोर पिक करना है, क्या आ गया आंसर फोर। ओके, कोई डाउट इसके अंदर, कोई भी माइनर सा डाउट आ रहा हो, क्लियर है। नेक्स्ट देखिए, yes find unit place digit, again unit place digit four, four raise to power four का भी मैंने रूल बताया, if the power is even then six, if power is odd then four. Yes, power क्या है इवन है, दैट मीन्स कि यूनिट प्लेस पे क्या आएगा सिक्स, पावर ओड है यूनिट प्लेस पे क्या आएगा फोर। यूनिट यूनिट को अगर मैं ऐड करूंगी तो यहाँ पे यूनिट प्लेस पे क्या आएगा जीरो, सिर्फ यूनिट प्लेस ले रही हूं मैं, ठीक है। तो आंसर क्या आ गया जीरो।
नेक्स्ट देखिए, yes, three five four seven raise to power one five three into two five one raise to power seventy two. अब सेवन है, seven raise to power five three two, sorry one five three, one five, one five three है, यस, ठीक है। तो अब यहाँ पे देखो इसको क्या लिख सकते हैं, क्या करोगे, हाँ जी क्या करेंगे यहाँ पे हम फोर का मल्टीपल लेंगे, क्या करेंगे, फोर का मल्टीपल लेंगे। तो फोर का मल्टीपल लेंगे तो यहाँ पे आपके पास में वैल्यू क्या बन गई है, यस फिफ्टी टू अगर आप लेते हो तो आपके पास में फोर का मल्टीपल बनेगा। ओके, तो यहाँ पे देखो क्या लोगे आप, one fifty two plus one done into अब two raise to power two fifty one raise to power क्या है, सेवेंटी टू। अब हमें पता है जब यूनिट प्लेस पे क्या है, वन है, दैट मीन्स कि क्या आएगा, वन ही आएगा, इसकी तो कोई टेंशन ही नहीं है। ओके, अब यहाँ पे आते हैं seven raise to power power four में क्या आता है, वन, और seven raise to power one will be seven. Okay, so answer will be seven. Okay, कोई डाउट आ रहा हो, क्लियर है? यस। अब हम आते हैं लास्ट की टू डिजिट्स कैसे फाइंड आउट करते हैं। अब देखो जब भी लास्ट की टू डिजिट्स फाइंड आउट करें दैट मीन्स कि हम हंड्रेड से मल्टी डिवाइड कर रहे हैं, ठीक है। अब अगर इस नंबर को मैं हंड्रेड से डिवाइड कर दूं, हाँ जी, इसके अंदर इंडेक्स में नहीं आता ज़्यादातर, जो भी क्वेश्चन अभी तक देखे हैं मैंने सभी के सभी बेटा इसी फॉर्म में आए हुए हैं। ओके, तो अभी देखो इसको क्या करना है, आपको हंड्रेड से डिवाइड करना है। अब जो रिमाइंडर थ्योरम है, यस, वो भी मैं डिस्कस करूंगी नेक्स्ट क्लास के अंदर, रिमाइंडर थ्योरम डिस्कस करेंगे। अब वो उसका एक छोटा सा कंसेप्ट यहाँ पे यूज कर रहे हैं कि अगर मैं कुछ कैंसिल आउट करती हूँ रिमाइंडर फाइंड आउट करने के लिए, पहले अगर कैंसिल आउट करते हैं तो जब फाइनल रिमाइंडर लेंगे उस केस के अंदर उसी से हम उसको मल्टीप्लाई करेंगे। ओके, ये लाइन ध्यान रखना। अब देखो इसको कैंसिल आउट करते हैं, फाइव से कैंसिल आउट हो गया, तेरह पाँच पैंठ। ओके, अब टू से कैंसिल आउट हो गया इकतीस, और ये हो गया आपके पास दस। क्लियर? अब देखो ए हर एक नंबर को आप क्या करोगे, टेन से डिवाइड करोगे। टेन से डिवाइड करना तो इजी है, और जो यूनिट प्लेस पे वैल्यू आएगी सिर्फ उसको पिक करना है आपने और उनको मल्टीप्लाई करते हुए चलना है। ओके, अब देखो थर्टीन को अगर मैं टेन से डिवाइड करूंगी वैल्यू क्या आएगी आपके पास में, थ्री आएगा। यस, सिर्फ थ्री लिया मैंने। उसके बाद में इसका आएगा nine seven three one seven and one. Okay, means what, जो इसका रिमाइंडर होगा वही इस एक्सप्रेशन का रिमाइंडर होगा। अब यहाँ पे एक और बड़ी बात है कि जरूरी नहीं है आपके यहाँ पे नाइन ही लेना, आप इसका, अ, नेगेटिव रिमाइंडर भी ले सकते हो, बट नेगेटिव रिमाइंडर में रिमाइंडर, अ, थ्योरम करेंगे उस टाइम डिटेल में डिस्कस करेंगे, अभी डायरेक्ट आप सीख लो। ओके, तो यहाँ पे देखिए क्या होगी वैल्यू आपके पास में। अगेन हमने सिर्फ UNIT DIGIT यूज करनी है। अब इसकी UNIT DIGIT फाइंड आउट करो इस एक्सप्रेशन की। यस, UNIT DIGIT क्या आएगी आपके पास में, यहाँ पे इसको मैंने टेन से किया, नौ तिया सत्ताईस, सिंपल कर लो, ठीक है। इन दोनों के किया सात या इक्कीस और सात। अब इसका एक्सप्रेशन का देखो तो रिमाइंडर क्या बचेगा आपके पास, सेवन। इस एक्सप्रेशन का रिमाइंडर वन, इस एक्सप्रेशन का रिमाइंडर सेवन, क्या आ गया? यस, यूनिट प्लेस पे क्या आएगा, nine, nine by ten. Okay, that means कि रिमाइंडर यहाँ पे हमारे पास में क्या आ रहा है, नाइन। बट अब देखो मैंने अभी आपको एक बात बताई थी क्या, कि जिससे भी कैंसिल आउट कर रहे हो ना, मीन्स जिससे भी हम इसको कैंसिल आउट कर रहे हैं, डिवाइड कर रहे हैं एक तरह से दोनों को, न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर को जिस भी नंबर से डिवाइड कर रहे हैं उसी के साथ में एंड में क्या करना है, मल्टीप्लाई करना है। तो हमने क्या किया था, फाइव और टू, टेन से किया था, तो अब इसको टेन से मल्टीप्लाई करो, ठीक है। तो एग्जैक्ट आंसर क्या आएगा आपके पास में, ninety. Okay, yes, this will be ninety. Confuse नहीं होना, कोई बात नहीं, ऑप्शन के अंदर आपके पास नाइन्टी नहीं था, गलती से ऑप्शन में नहीं लिखा गया। डन, यस, आंसर क्या आएगा, नाइन्टी आएगा, बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं होना कि हाँ जी ऑप्शन में नाइन्टी नहीं है, रिमाइंडर विल बी नाइन्टी। डन, ओके। नेक्स्ट देखिए, यस, CSAT 2020 का क्वेश्चन आ गया, ये लो। क्या करना है, क्या था आपके पास, fifty one into twenty seven into thirty five into sixty two into seventy five और इसको डिवाइड करना है हंड्रेड से। अभी क्या कहा मैंने, कैंसिल आउट कर दो जिससे भी कैंसिल आउट होता है, बट लास्ट में क्या करना है, मल्टीप्लाई करना है। ओके, तो यहाँ पे देखो ये हो गया पच्चीस या पिचहत्तर, पच्चीस चौके सौ, क्लियर। अब टू से ये हो गया हमारे पास में थर्टी वन, क्लियर। अब दैट मीन्स कि मैंने किससे कैंसिल आउट करा, फिफ्टी से, फिफ्टी से इसको डिवाइड कर दिया, एक तरह से हमने फिफ्टी से इसको डिवाइड कर दिया। लास्ट में क्या करोगे, फिफ्टी से मल्टीप्लाई करोगे आप, ठीक है, जो भी रिमाइंडर बचेगा। अब क्या करते हैं, अब फिफ्टी वन को जब मैं टू से डिवाइड करती हूँ रिमाइंडर क्या बचेगा, यस बताओ रिमाइंडर क्या बचेगा आपके पास में, वन रिमाइंडर बचेगा। हाँ जी, रिमाइंडर क्या बचेगा, वन बचेगा। सीधी सी बात है, जो भी ऑड नंबर है जब उसको टू से डिवाइड करोगे, करोगे तो रिमाइंडर बनेगा बच वन, ठीक है। अगर इवन नंबर को आप टू से डिवाइड करोगे तो रिमाइंडर बचेगा जीरो। ओके, अब यहाँ पे देख रहे हो इसमें भी क्या बचेगा, one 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 and one. Okay, that means कि रिमाइंडर क्या बच गया आपके पास। अब यहाँ पे वैल्यू कम है, यहाँ पे ज़्यादा, दैट मीन्स कि जो रिमाइंडर है आपके पास में वो यहाँ पे क्या आ रहा है, वन आ रहा है। क्लियर, मीन्स वन को जब टू से डिवाइड करेंगे तो रिमाइंडर क्या बच गया आपके पास, वन। बट फाइनल रिमाइंडर के लिए क्या करोगे, मैंने क्या कहा, जिससे कैंसिल आउट किया उसी से मल्टीप्लाई करना है। किससे कैंसिल आउट किया हमने, यस फिफ्टी से कैंसिल आउट किया था तो फिफ्टी से ही मल्टीप्लाई करोगे, सो आंसर विल बी फिफ्टी। यस, ट्वेंटी ट्वेंटी का क्वेश्चन है। क्लियर, तो देखिए अगर आप लोगों को लगता है कि कुछ समझ आया, कुछ समझ आया है, अगर मुझे पढ़ाया हुआ कुछ भी समझ आया तो वीडियो को लाइक करेंगे, शेयर करेंगे अपने फ्रेंड्स के साथ में। सभी ने शेयर जरूर करना है। अभी टाइम है, अभी कंसेप्ट जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है वो हम सभी कर लेते हैं और एग्जाम के टाइम में फिर क्या करेंगे हम उसकी प्रैक्टिस कर सकते हैं। ओके, यस, डिस्क्रिप्शन में लिंक अवेलेबल है, ये फ्री वार्म अप कोर्स है, आप इसको ज्वाइन कर सकते हो। इसके अंदर प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस भी अवेलेबल हैं, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सीरीज भी है, उसका भी लिंक अवेलेबल है, उसको भी आप चेक कर सकते हो। इसके अलावा अगर किसी को सिर्फ Quantitative Aptitude में प्रॉब्लम आ रही है, आप Quantitative Aptitude ले सकते हो। लॉजिकल रीजनिंग में प्रॉब्लम आ रही है, लॉजिकल रीजनिंग ले सकते हो। इंग्लिश में प्रॉब्लम आ रही है, आप इंग्लिश ले सकते हो। इवन अगर आपको कंप्लीट कोर्स की रिक्वायरमेंट है तो बेटा कंप्लीट कोर्स भी अवेलेबल है, एक बार डिस्क्रिप्शन में लिंक गिवन है, आप चेक कर लीजिएगा। ओके, फिर भी कोई अगर आपको प्रॉब्लम आती है in that case you can inquire, क्योंकि फ्री वार्म अप कोर्स में वहाँ पे आपके पास में कॉन्टैक्ट नंबर मिलेगा आपको, वहाँ से आप इंक्वायरी कर सकते हो। Thank you, so thank you so much, class is over.